6 और 8 वर्ष की भारत की सबसे बुरी बहनों में गैस्ट्रिक बैंग सर्जरी है उनके संयुक्त वजन 22 पत्थर पर पहुँचने के बाद योगीता और अमिशा ने पिछले मैंने भारत में सर्जरी कर दी थी दोनों युवा बहनों के वजन कम करने के लिए एक कठोर बोली में वजन खटाने के प्रयास में बाइस पत्थरों के संयुक्त भार वाले ओबी इसी बहनों ने केवल 6 पत्थर की उम्र में सर्जरी कर दी है भारत की दो बहने योगिता बाठ हैं और अबशाशा छे चके क्रमशा पाँच नौ किलोग्राम और बैयासी किलोग्राम वजन में भारी थी लेकिन वे पहले से ही वजन में एक पत्थर से अधिक हो चुके हैं और बेरियेट्रिक सर्जरी से गुजरने के बाद उनकी सांस में सुधार हुआ है पश्चमी भारत के गुजरात के एक गाउं से 36 वार्षिय पिता रुमेश भाई नंदवाना ने कहा मैं आपको नहीं बता सकता की हम कितने खुश हैं यहां आने और सही परिणामों के साथ सही साहयता प्राप्त करने के लिए यह एक लंबी यात्रा रही है लेकिन हम पहले से ही परिणाम देख सकते हैं हम उनकी विशेष्टाओं को देख सकते हैं वे छोटी लड़कियों की तरह दिखते हैं हम उन्हें बहतर होने के लिए बहुत खुश और उत्साहित हैं दो बहनों ने रोजाना भोजन की एक बड़ी मातरा खाई चपाती के नाश्तिक और छे केले और आठ चपाती आधे किलराम चावल और दो पहर के भोजन के लिए दो पहर के भोजन के साथ साथ कुरकुरे के 6 पैकेट बिस्कुट के पांच पैकेट, एक दरजन केला, दूद का एक लीटर और हर दिन कोक का एक लीटर रमेश भाई जो एक मजदूर के रूप में सिर्फ तीन हजार रुपे पैंटीस पाउंड कमाते हैं अपनी भूख भरने के लिए अपने सारे पैसे खाने पर खर्च करते थे उन्होंने कहा, मुझे कभी कभी सो रुपे का भुखतान मिलता है और कभी कभी कोई काम नहीं होता है मैं खेतों में काम करता हूँ, कुए खुदता हूँ और पैसे कमाने के लिए जो भी काम करता हूँ वह करता हूँ मैं हमेशा अपने भूखे बच्चों को खिलाने के बारे में चिंतित था, मैं उन्हें भूखे रोना नहीं छोड़ सका और जब मेरे पास पैसा नहीं था, तो मैंने इसे अपने भाईयों और दोस्तों से उधार लिया अखबार के लेख देखने के बाद 2015 में स्थानिय सरकारी अस्पताल ने लड़कियों की मदद करने की पेशकश की और रुमेश भाई को अपनी बीटियों को ज्यादा नाराज करने की सलाह दी लेकिन जब भी उनका आहार दो चेपेटियों और दोपहर के भूजन और रात के खाने के लिए मिश्रित सबजी शोरबा तक गिर गया तब भी लड़कियों ने वजन हासल करना जारी रखा अगे तीन वर्षों के लिए परिवार को पूरे भारत में विभिन अस्पतालों में मदद की मांग की गई लेकिन कोई परिणाम या लंबी अवधी के वजन खटाने से लड़कियों को स्वस्थ होने में मदद मिली हाला कि पिछले महीने अहम्दबाद पश्चमी भारत में एशिया इबर एरेक्स क्लिनेक के एशिया के शिष बेरियाटरिक सरजन डौत में हेंद्र नारवरिया ने परिवार को एक बैठक के लिए आमंतằng किया परिवार ने अपने गाउं से अहम्दबाद में नौ घंटे की ड्रेन यातरा की और दोर नारवरिया से मुलाकात की डोर नार्वरिया ने रमेश भाई की नी शुल्क सहायता का वादा किया और बहनों की सरजरी की पेशकश की ताकी पेट में शल्य चिकित्सा और दीर्ख कालिक परामर्श और स्थाई वसन घटाने और हॉमून और विटमिन के पाठे क्रम पर मार्ग तर्शन कम किया जा सके डोर नार्वरिया ने कहा यदी छोड़ा गया तो इन बच्चों को वहिस्टा नहीं दिखाई देगी वे युवा मर जाएंगे इन बच्चों को अपने वजन को कम करने के लिए मेरी मदद की जरूरत है और फिर उनकी स्थिती को स्थिर करने के लिए दीर्ख काले क्यूच ना पर जाएं उनकी हालत के लिए कोई नाम नहीं है उनके पास आनुवांचिक समस्या है और लेप्टीन रेसेप्ट की कमी है लेकिन अगर मैं उन्हें बहतर बनाने में मदद कर सकता हूं तो मैं करूंगा मैं सरजरी के लिए बच्चों को कभी चार्ज नहीं करता हूं अगर इन्हें लंबे जीवन जीनी का कोई मौका मिलता है तो इन बच्चों को ततकाल मदद की जरूरत है पिछले महिने 6 मार्च को योगिता को अमिशा को सरजरी में ले जाया गया ताकि उनके पेट का एक हिस्सा हटा दिया जा सके अगले दिन लड़कियां केवल तरल पदार्थ पर थी और सातब दिनों के बाद वे धीरे धीरे ठोस खाद्य पदार्थों को फिर से शुरू करना शुरू कर दिया लेकिन बहुत छोटे हिसे सरजरी से पहले योगिता ने कहा मेरे पडोस में एक लड़का मुझे फैटी कहता है और यह मुझे दुखी करता है मुझे यह पसंद नहीं है मैं वजन कम करना चाहता हूँ इसलिए मैं आपने दोस्तों के साथ घूम सकता हूँ शल्य चिकित्सा के एक मैंने बाद योगिता नौ किलो खो गई थी और अमिशा दस किलो खो गई थी और सप्ताहों के उत्तरार्थ में दोनु वजन कम करने के सकारात्मक संकेत दिखा रहे थे मा प्रिग्नबेन अब 32 वर्ष ये एक पूर्णकालिक ग्रिहिनी जिसकी एक और बेटी भाविका है अब नौ जो सामान्य वजन है और सबसे छोटा बेटा हर्ष अब चार है जो पहले ही 24 अशमलव 6 किलो वजन का वजन कर रहा है लेकिन इसका इलाज नहीं किया जा रहा है रसोई घर में अपना पूरा समय बिताएं उसने कहा मेरे दिन चपाती और कारी बनाने से भरे होते थे और भारी नाश्ता और दोपहर के भोजन के बावजूद वे हर समय भोजन मांगते थे और रोते थे और चिलाते थे तो चिलाते थे मैं हमेशा रसोई के लिए खाना पकाने में था लेकिन अब वे छोटे भोजन खाते हैं यह धिक नियंत्रित है